आगे बढ़ते हैं। jammu kashmir में एक बार फिर टारगेट किलिंग हुई है। आतंकियों ने शोपियां में गैर कश्मीरी ड्राइवर को निशाना बनाया है।
लोकसभा चुनाव से पहले jammu kashmir में एक बार फिर गैर कश्मीरी पर गोली चली है। कल रात आठ बजे के आसपास शोपियां के एक होटल में रिस ड्राइवर खाना खा रहा था। ड्राइवर के साथ दो विदेशी पर्यटक भी थे, जिन्हें वो गाइड कर रहा था। उस ड्राइवर की गलती बस इतनी थी कि वो kashmir नहीं, दिल्ली का रहने वाला था। आशंका जताई जा रही है कि बाहरी ड्राइवर होने की वजह से आतंकियों ने उसे टारगेट किया और रात आठ बजकर पच्चीस मिनट पर उस पर गोली चला दी। हमले के बाद पैंतालीस साल के दिल राजन सिंह को फौरन अस्पताल में भर्ती कराया गया। श्रीनगर के एस एम एच एस अस्पताल में उनका इलाज जारी है। इधर ड्राइवर के साथ बैठे विदेशी पर्यटकों पर कोई हमला नहीं हुआ। वो फिलहाल पुलिस की कस्टडी में सुरक्षित हैं। हमले के बाद इलाके में आतंकियों की खोजबीन शुरू हो गई। सर्च ऑपरेशन चलाकर आतंकियों को खोजा जा रहा है। jammu kashmir में आर्टिकल तीन सौ सत्तर के प्रावधानों को हटाए जाने के बाद बौखलाए हुए आतंकी दूसरे प्रदेशों से आए लोगों को निशाना बनाते आए हैं। हालांकि दो हज़ार चौबीस में टारगेट किलिंग की ये पहली घटना है।
तो बिल्कुल देखिए, kashmir में एक बार फिर टारगेट किलिंग का मामला सामने आया है और इस बार गैर कश्मीरी ड्राइवर को निशाना बनाया गया है आतंकियों की ओर से। हालांकि सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है।